संसद में सुरक्षा चूक के मामले में अब तक क्या हुआ, आगे क्या होगा? संसद की सुरक्षा में चूक के मामले में पुलिस ने कथित तौर पर साजिश में शामिल जले और टूटे हुए फोन बरामद कर लिए हैं। लोकसभा में घुसकर और बाहर रहकर रंगीन धुएँ के जरिए प्रदर्शन किए जाने की घटना के मास्टरमाइंड कहे जा रहे ललित झा ने इन फोनों को कथित तौर पर नागौर में जाकर जला दिया था। 2001 के संसद हमले की बरसी के दिन बुधवार, यानी बीती 13 दिसंबर को कुछ लोग लोकसभा के अंदर बाहर प्रदर्शन करते हुए दिखे थे। पुलिस ने कहा कि घटना के बाद ललित झा नागौर चले गए थे। दिल्ली पुलिस की स्पेशल सेल ने फोन उस गेस्ट हाउस के पास से बरामद किए हैं, जहाँ ललित झा रुके हुए थे। हालाँकि पुलिस को ललित झा का फोन अब तक नहीं मिला है। इससे पहले पुलिस को ललित झा ने बताया था कि उन्होंने अपने पाँच सहयोगियों सागर शर्मा, मनोरंजन, अमोल शिंदे, नीलम सिंह और महेश कुमावत के फोन जला दिए थे। अधिकारियों का कहना है कि ललित झा फोन वाली बात कहकर जाँच से भटकाने की कोशिश कर रहे हैं। जाँच में जुटी पुलिस ने क्या बताया? एक पुलिस अधिकारी ने बताया कि जले और बचे हुए फोन को फॉरेंसिक लैब भेजा गया है। अधिकारी ने कहा, फॉरेंसिक एक्सपर्ट इन फोन से डाटा निकालने की पूरी कोशिश करेंगे। गिरफ्तार किए गए लोगों के खिलाफ ये अहम सबूत होगा। इससे इस साजिश के बारे में भी पता चलेगा कि क्या इन लोगों ने किसी के कहने पर यह सब किया था। 13 दिसंबर को संसद पर हमले की बरसी के दिन मनोरंजन और सागर नाम के शख्स सुरक्षा के तीन घेरों को पार करते हुए लोकसभा में सांसदों के बैठने वाली जगह तक पहुँच गए थे। ठीक इसी समय शिंदे और नीलम संसद के बाहर नारे लगा रहे थे और रंगीन धुआँ छोड़ रहे थे। सुरक्षा बलों ने इन चारों लोगों को तभी पकड़ लिया था। हिंदुस्तान टाइम्स की खबर के मुताबिक ललित झा तब संसद के बाहर थे और अपने सहयोगियों का फोन पकड़े हुए थे। ललिता झा ने शिंदे और नीलम के प्रदर्शन का वीडियो बनाया और अब डिलीट किए जा चुके Bhagat Singh fan club page से जुड़े लोगों के साथ इसे साझा किया। इस घटना के बाद ललित झा बस से जयपुर गए। रात एक होटल में रुके, फिर नागौर की ओर बढ़े। ललित झा ने खुद को सरेंडर किया था और अगले ही दिन वो पुलिस कस्टडी में भेज दिए गए थे। पुलिस ने अपनी जाँच में पाया कि इन लोगों का लोकसभा में एक साथ घुसने का प्लान था, लेकिन ये लोग सिर्फ दो पास का ही इंतजाम कर पाए। इस कारण लोकसभा के अंदर सागर और मनोरंजन गए। एक पुलिस अधिकारी बताते हैं कि ये लोग लोकसभा जल्दी पहुँच गए थे ताकि दर्शक दीर्घा में आगे की तरफ बैठ सकें, ताकि जिस जगह सांसद बैठते हैं वहाँ ये लोग आसानी से कूद सकें। गिरफ्तार हुए लोगों ने बताया कि ये लोग भगत सिंह से प्रेरित हैं। हालाँकि पुलिस ने जब कड़ी पूछताछ की तो ये लोग भगत सिंह की विचारधारा के बारे में ज्यादा कुछ बता नहीं पाए। पुलिस का कहना है कि इस कारण ये शक होता है कि ये लोग अपने असल मकसद से ध्यान हटाने के लिए ये सब बता रहे हैं। सुरक्षा में चूक, संसद की कमेटी क्या कर रही है? संसद में सुरक्षा चूक मामले पर बनी संसदीय सुरक्षा कमेटी की पहली बैठक हुई है। इस कमेटी को संसद की सुरक्षा बेहतर किए जाने के मामले में 15 दिन के भीतर ड्राफ्ट रिपोर्ट सौंपनी है।
बैठक के दौरान एक सुझाव ये भी आया है कि अगर कोई संसद बार बार आ रहा है तो इस पर गौर करने की ज़रूरत है। इस कमेटी में सीआरपीएफ के डायरेक्टर जनरल अनीश दयाल सिंह, संसद के सुरक्षा प्रमुख, दिल्ली पुलिस सिक्योरिटी विंग के अधिकारी और इंटेलिजेंस ब्यूरो के अधिकारी शामिल हैं। ये कमेटी गृह मंत्रालय की ओर से गठित की गई है। कमेटी का एक सुझाव फुल बॉडी स्कैनर लगाने का भी है। इससे पहले पीएम मोदी ने भी एक समाचार पत्र को दिए इंटरव्यू में संसद में सुरक्षा चूक पर अपनी बात रखी थी। पीएम मोदी ने कहा था, संसद में जो घटना हुई उसकी गंभीरता को जरा भी कम नहीं आंकना चाहिए। इसलिए स्पीकर महोदय पूरी गंभीरता के साथ आवश्यक कदम उठा रहे हैं। पीएम मोदी बोले, जांच एजेंसियां सख्ती से जांच कर रही हैं। इसके पीछे कौन से तत्व हैं, क्या मंसूबे हैं, इसकी गहराई में जाना भी उतना ही जरूरी है। एक मन से समाधान के रास्ते भी खोजने चाहिए। ऐसे विषयों पर वाद विवाद या प्रतिरोध से सभी को बचना चाहिए।